हेलो दोस्तों, तो देखिए आज के इस वीडियो में हम दो रैखिक समीकरणों को विलोपन विधि से हल करना सीखेंगे। तो देखिए बोर्ड एग्जाम में ये क्वेश्चन हर साल पूछे जाते हैं और लगभग चार नंबर में विलोपन विधि का जो क्वेश्चन है वो पूछा जाता है। तो देखिए आज हम इसे हल करना सीखेंगे। तो देखिए आपके सामने यहाँ दो रैखिक समीकरण हैं, तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर दस, दो एक्स प्लस दो वाई बराबर दो। ठीक है, इसे हमें विलोपन विधि से हल करना है। तो देखिए आपको सबसे पहले क्या करना है, इस पहले समीकरण को आप समीकरण नंबर एक मान लीजिए और दूसरे को समीकरण नंबर दो मान लीजिए। ठीक है, अब देखिए इसमें आपको क्या करना है, देखिए ये x का पद है और ये भी x का है, ये y का है और ये y का है। अब आपको क्या करना है, इस विधि में क्या करते हैं कि इनमें से किसी एक पद को बराबर कर लेते हैं। या तो आप x x के पदों को बराबर कर लीजिए या y y के पदों को बराबर कर लीजिए। ठीक है, ऐसा इसलिए करते हैं कि अगर x x के पद एक जैसे हो जाते हैं तो हम उसे काट कर हटा लेते हैं और ये y y बचते हैं तो उसको आसानी से हम सॉल्व कर लेते हैं। अब ये सब करते कैसे हैं ये हम यहाँ पे सीखेंगे। तो देखिए जैसे अगर आप x के पदों को बराबर करना चाह रहे हैं, ठीक है, या तो आप x के पदों को बराबर करो या y के पदों को, आप जिसको भी करना चाहें कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ x के पदों को बराबर करेंगे तो क्या करना है, देखिए समीकरण नंबर एक में x के आगे जो भी नंबर है, ठीक है, तो ये क्या गुणांक कहलाता है, तो जो भी नंबर है उसकी गुणा आप समीकरण नंबर दो में कर दीजिए और समीकरण नंबर दो में x के सामने जो भी नंबर है उसकी गुणा आप समीकरण नंबर एक में कर दीजिए। ये काम आपको सबसे पहले करना है। देखिए यहाँ पे क्या लिखेंगे, समीकरण एक में दो से गुणा, दो से व समीकरण दो में तीन से गुणा, समीकरण दो में तीन से गुणा करने पर। ठीक है, ये सब आपको यहाँ पे करना है। अब देखिए जब आप समीकरण नंबर एक में दो से गुणा करेंगे तो जब आप इसमें दो से गुणा करेंगे तो देखिए दो का जब तीन से गुणा करेंगे कितना हो जाएगा छः एक्स, फिर प्लस, फिर दो का गुणा आप इसमें करेंगे तो कितना हो जाएगा आठ वाई और ये बराबर, और दो का जब आप दस में करें कितना हो जाएगा बीस। और समीकरण नंबर आप दो में किससे गुणा कर रहे हैं, तीन से, तो तीन से करिए गुणा। अब देखिए तीन दूनी छः एक्स और फिर क्या है प्लस तीन दूनी छः वाई बराबर तीन दूनी छः। ठीक है, इतना कर लिया। अब आप क्या करेंगे, इसको समीकरण नंबर तीन मान लीजिए और इसको समीकरण नंबर चार मान लीजिए। ठीक है, देखिए यहाँ पे ये दोनों पद कैसे हो गए, बराबर हो गए। अब आपको क्या करना है, इन दोनों पदों को यानी इन दोनों समीकरणों को ही आपको हल करना है। इनके जो मान आएंगे वही इन दोनों के आएंगे। ठीक है, तो अब आप इन दोनों समीकरणों को हल करेंगे। तो देखिए आपको अब आगे इस स्टेप में यहाँ पे क्या करना है, देखिए ये दोनों पद कैसे आ गए हैं, बराबर आ चुके हैं। देखिए अब हमें क्या करना है, इनको काटना है। तो इनको कैसे काटेंगे, जैसे आप मान लीजिए, जैसे अगर मान लीजिए देखो यहाँ टू एक्स है, ठीक है, और यहाँ भी टू एक्स है। अगर ये प्लस का है और अगर ये माइनस का होता तो ये दोनों कट जाते। तो यही चीज़ हम यहाँ करने वाले हैं। अब आपको क्या ध्यान रखना है, देखिए इन दोनों पदों को काटेंगे तो आपको ये याद रखना है कि जब ये दोनों पद यानी कि जो आगे वाले जो दोनों पद हैं जिनको आप काट रहे हैं, ये भी प्लस का है और ये भी प्लस का है, तो जब दोनों प्लस प्लस के रहेंगे तो हम क्या करेंगे, समीकरण तीन से चार को घटाएंगे। ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखें कि जब दोनों प्लस प्लस के रहेंगे तो समीकरण नंबर तीन से चार को घटाएंगे। अगर प्लस एक प्लस का और एक माइनस का होता तो दोनों समीकरणों को हम जोड़ते। तो ये भी प्लस का ये भी प्लस का, तो हम क्या करेंगे, समीकरण नंबर तीन से चार को घटाएंगे। तो आपको ये यहाँ पे लिखना पड़ेगा कि समीकरण तीन से समीकरण चार को घटाने पर, अगर आप इस तरीके से इसको करेंगे तो आपको पूरा ही नंबर मिलेगा। तो देखिए तीन से चार को घटाने पर, तो समीकरण तीन को पहले आप लिखिए, तो ये क्या है, छः एक्स प्लस आठ वाई और बराबर के बीस, और समीकरण नंबर चार क्या है ये, तो छः एक्स प्लस छः वाई बराबर छः। ऐसे आपको एक ये लाइन करनी है। अब आपको घटानी है। अब आपको क्या करना है, देखिए नीचे वाले जो भी नंबर हैं, देखिए ये यहाँ पे प्लस का है तो इसको माइनस कर देंगे, ठीक है, ऊपर वाले जो उनको आपको वैसे ही रहने देना है। नीचे ये प्लस का है तो इसको माइनस करेंगे, ये प्लस का है तो ये माइनस, और ये भी प्लस है तो ये माइनस। अब आपने नीचे जो चिन्ह बदले हैं, ये नीचे वाले पद उन्हीं चिन्हों के आपको मानने हैं। ये पहले छः एक्स प्लस का था, अब आपको माइनस का मानना है। ये क्या है, ये प्लस का था तो ये माइनस का लेना है, और ये यानी अब आपने नीचे जो नए चिन्ह लगाए हैं तो नीचे वाले पद आपको उसी चिन्हों के मानने हैं। तो देखिए ये प्लस का और ये माइनस का, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, कट जाएंगे।
अब देखिए ये आठ वाई प्लस के हैं और ये छः वाई आपके किसके माइनस के, तो प्लस माइनस क्या होता है? माइनस। आठ में से जब छः वाई को माइनस करेंगे तो आएगा आपका दो वाई प्लस का, और ये क्या है? बराबर। अब देखिए बीस में से आपको छः माइनस करने हैं, क्योंकि ये प्लस है ये माइनस है, तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। अब बीस में से जब आप छः माइनस करेंगे तो क्या आएगा आपके पास में? चौदह। अब यहाँ से जब आप y का मान निकालेंगे तो देखिए ये दो गुणा में है तो इधर किसमें हो जाएगा? भाग में, और दो से इसको जब काटेंगे तो कितना आ जाएगा? सात। तो आपके पास में y बराबर कितना आ जाएगा? सात आ गया। अभी हमें x का भी मान निकालना है। अब आप क्या करेंगे, इस y के मान को इन समीकरणों में से आप किसी में भी लगा सकते हैं। आप समीकरण एक में भी लगा सकते हैं, दो में भी लगा सकते हैं, और जो जो बनाए थे आपने इन किसी में भी लगा लें, आंसर आपका सही आएगा। अब आपको देखिए ये देखना है कि देखिए यहाँ छः एक्स है, यहाँ छः वाई है, यहाँ आठ वाई है। तो अब आप क्या करें कि इस y के मान को इनमें लगा लें, क्योंकि आपको कैलकुलेशन थोड़ी कम, क्योंकि देखिए यहाँ छोटे छोटे नंबर हैं, यहाँ तीन एक्स है, यहाँ चार वाई है, तो आप किसी में भी लगा सकते हैं, आपकी इच्छा है। तो मैं मान लीजिए y के मान को समीकरण नंबर एक में लगा दूं, ठीक है। तो ये आपको यहाँ लिखना पड़ेगा कि y का मान समीकरण एक में रखने पर, तो समीकरण एक क्या है उसको यहाँ पे हम पहले नोट करेंगे। तो समीकरण एक क्या आपका देखिए तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर दस, इसको यहाँ लिखेंगे कि तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर में दस, यही है। अब इस y के मान को आप कहाँ लगा रहे हैं? समीकरण नंबर एक में। तो y कहाँ है? यहाँ है, ठीक है। इसको यहाँ पे आप लगा दीजिए। तो ये तीन एक्स ऐसे ही रहेगा और प्लस ये क्या है? चार, तो यहाँ बीच में गुणा लगाएंगे और y का मान कितना आया था? सात, और बराबर में क्या आपका दस, ठीक है। अब ये तीन एक्स और प्लस देखिए सात चौक अट्ठाईस बराबर ये आपका क्या है? दस। तीन एक्स देखिए ये जो नंबर है ये इधर चला जाएगा नंबर के पास में, तो बराबर ये दस और ये अट्ठाईस इधर जाएगा तो ये माइनस का हो जाएगा। तीन एक्स बराबर, अब आप दस देखिए दस में से अट्ठाईस को माइनस करेंगे, ये यहाँ प्लस मानिए ये माइनस है तो माइनस हो जाए तो ये माइनस के कितने आएंगे? अट्ठारह।
अब यहाँ से आप x का मान निकालेंगे तो माइनस के अट्ठारह, अब ये गुणा में है तो ये भाग में जाएगा, और जब आप इससे इसको कैंसिल करेंगे तो x का जो मान है वो क्या आएगा, माइनस के सिक्स। तो आपके पास में जो दोनों यानी कि x का जो मान है वो माइनस छः आया है और y का जो मान है वो सात आया है, ठीक है। तो आप इस तरीके से विलोपन विधि द्वारा समी रैखिक समीकरणों को हल कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, अगर आप चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब जरूर करें।